नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और आज हम आपको खबर बताने जा रहे हैं जिस तरीके से कल रात से ही जो हरियाणा और पंजाब के किसानों पर पुलिस दमन चल रहा है और ख़ासतौर पर जिस तरह से पिछले एक दिनों में जिस तरह गिरफ्तारियां हुई हैं वो क्यों हो रही हैं और किसान सड़कों पर क्यों हैं। जैसा कि आप सब जान रहे हैं, पिछले दिनों उत्तर भारत में जिस तरह से भीषण बाढ़ आई और जिसमें हरियाणा और पंजाब के 25 से अधिक जिले बुरी तरह से प्रभावित रहे हैं, जिसमें किसानों की खेती से लेके जान माल का भारी संख्या में नुकसान हुआ है। इस नुकसान की भरपाई के लिए किसान सरकारों से अलग अलग समय मांग करते रहे हैं, लेकिन उनका कहना है सरकारों ने अभी तक उनकी मांगों को नहीं माना है और जो उनका जो उचित मुआवजा है सरकारें वो नहीं दे रही हैं। इसी मांग को लेकर हरियाणा और पंजाब के 16 किसान संगठनों ने 22 अगस्त को चंडीगढ़ कूच करने का आह्वान किया था, जिसमें वो केंद्र सरकार से एक विशेष राहत पैकेज की मांग कर रहे हैं और जिसमें जो घरों का नुकसान हुआ है उसकी क्षतिपूर्ति और जो जानवरों का जो जानवरों की मौत हुई है, जो इंसानी मौत हुई है उसके लिए उचित मुआवजा। इसके अलावा किसान पचास हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से मुआवजा मांग रहे हैं, जबकि सरकारों ने पंद्रह हज़ार हरियाणा में घोषणा करी है। और इन्हीं मांगों को लेकर किसानों ने जब 22 तारीख का आह्वान किया तो इससे पहले सरकारें सरकारों ने इनसे पहले बातचीत नहीं करी, लेकिन जब शनिवार को देर शाम चंडीगढ़ प्रशासन और हरियाणा प्रशासन और पंजाब प्रशासन को होश आया और उन्होंने किसान संगठनों से बातचीत करने के लिए बुलावा भेजा और इस दौरान बातचीत हुई, लेकिन वो बातचीत बे, बेनतीजा रही। इसके बाद चंडीगढ़ में ही प्रशासन ने किसान संगठनों की मुलाकात गवर्नर से कराई, पंजाब गवर्नर से मिले, लेकिन उसके बाद भी कोई नतीजा नहीं निकला। और जब बेनतीजा रही तो किसानों ने एक बार फिर उन्होंने पूरे दम से ऐलान किया जब वो चंडीगढ़ कूच करेंगे, चाहे उनके लिए कुछ किसी भी हाल में जाना पड़े। इन किसान संगठनों ने जब 22 तारीख को 22 तारीख को अगस्त को जब चंडीगढ़ कूच का ऐलान किया था तो शुरुआत में सरकारों ने इसकी ओर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब ये समय नज़दीक आता रहा तो 20 अगस्त को प्रशासन की आंख खुली और उसने किसान संगठनों को बातचीत के लिए न्योता भेजा। इसमें पंजाब प्रशा पंजाब के पुलिस प्रशासन, चंडीगढ़ प्रशासन और हरियाणा प्रशासन, तीनों ने अलग अलग समय पे किसान संगठनों से बातचीत करी, लेकिन हर बातचीत बेनतीजा रही। जिसके बाद चंडीगढ़ प्रशासन ने किसान संगठनों की बातचीत पंजाब के गवर्नर से कराई और पंजाब से मीट पंजाब गवर्नर से मीटिंग के बाद भी जब कोई हल नहीं निकला तो किसान संगठन ने ऐलान किया वो हर हाल में चंडीगढ़ जाएंगे और दिल्ली की तरह पक्का मोर्चा लगाएंगे और जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होगी आंदोलन जारी रहेगा। इसके बाद से ही हरियाणा और पंजाब की पुलिस हरकत में आती है और सोमवार से ही जब 22 तारीख को उनको कूच करना था उससे एक दिन पहले ही बड़ी संख्या में 16 किसान संगठनों के नेता जो इनकी जो अगुवा थे इस पूरे जत्थेबंदी 16 जत्थेबंदी जो किसानों की उसके अगुवा थे, उनको धरपकड़ करनी शुरू हुई। कईयों को घर में ही नज़रबंद किया गया, जबकि कईयों को पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया। हालांकि कुछ नेता ऐसे थे जो पहले ही इस पुलिस की कार्रवाई से पहले ही सुरक्षित स्थान पर पहुंच गए थे। इसके बाद भी सैकड़ों की संख्या में किसानों की किसानों को हिरासत में लिया गया अलग अलग जगहों पर। इसके इससे ही गुस्साए किसान संगठनों ने अलग अलग जगहों पर नाकेबंदी करी और कल कल सोमवार को ही पंजाब के अंदर ही कम से कम सात जगह किसानों ने टोल नाके बंद कर दिए थे। कल शाम को ही खबर आती है जिसमें पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के अपने गृह जिले संगरूर में एक लाठीचार्ज होता है जिसमें एक किसान की मौत की खबर आती है।
हमारे एक साथी की जान कल लाठीचार्ज में चली गई, सरदार प्रीतम सिंह जो लोंगोवाल संगरूर से थे। और आज हमने बाढ़ ग्रसित किसानों को मुआवजा दिलवाने के लिए जा रहे थे। हमारी कोई नई मांग नहीं थी। किसानों के घर उजड़ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फसलें बर्बाद हो चुकी हैं और अंबाला और हरियाणा का किसान एकता खापें आ रही हैं, जींद में गिरफ्तारियां हो रही हैं। एक बात बता देना, चाहे वो आम आदमी पार्टी के हों चाहे वो बीजेपी के हों, इनसे हम सवाल करेंगे गांव में आने वाले समय के अंदर और पूछा जाएगा कि क्यों हमें हमारा संवैधानिक अधिकार था, हमें वहां पर जाने से रोका गया।
इसी इसी के साथ साथ अलग अलग जगहों पे पुलिस और किसान आमने सामने रहे हैं और जिसमें कई किसानों को गंभीर चोटें भी आई हैं और बड़ी संख्या में किसानों को हिरासत में भी लिया गया है। और आज सुबह जब मंगलवार सुबह नौ बजे किसान संगठन ने कल कल की बातचीत में भी साफ कहा, जो सरकार ये दमनात्मक कार्रवाई जो कर रही है करती रहे, लेकिन किसान पीछे नहीं हटेगा, वो लड़ेगा और जीतेगा। इसी मांग को लेकर और इसी बात को लेकर वो आज सुबह फिर किसानों ने हरियाणा के अलग अलग जिलों से और पंजाब के अलग अलग इलाकों से चंडीगढ़ कूच करना शुरू किया। लेकिन फिर पुलिस बड़ी संख्या में हरकत पे आती है और चंडीगढ़ की सीमाओं पर बड़ी संख्या में राज्य की पुलिस और उसके अलावा केंद्रीय पुलिस फोर्स को बड़ी तादाद में लगाया गया और किसानों के रोके अलग अलग जगह पर रोका गया। कई जगह तो तस्वीर ऐसी आई जो किसानों को ट्रक के पी, पीछा करती हुई पुलिस दिखी है। और ऐसा ही एक हादसा पंजाब में हुआ जहां एक 30 साल के युवक के इस हादसे में चोट लगने की चोट जख्मी होने की खबर आई है, जिसमें उसको अपनी एक टांग गंवानी पड़ी है। इस तरह के और कई कई जगह पुलिस का आमना सामना हुआ जिसमें कई जगह पुलिस ने बल प्रयोग भी किया है। इसके अलावा पुलिस प्रशासन ने अपने बचाव में एक बात कही, जो इन्होंने चंडीगढ़ कूच करने के लिए इनके पास कोई परमिशन नहीं है, बिना अनुमति के जा रहे हैं, इसलिए हमको रोकने का आदेश है और हम लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की कोशिश कर रही है। उसके साथ साथ उन्होंने किसान संगठनों से भी अपील करी है, जो ट्रैक्टर ट्रॉलियों को वो सावधानीपूर्वक चलाएं, ज़्यादा तेज़ ना चलाएं और जो कायदे कानून है उनका पालन करें। सिर्फ यही नहीं हो रहा है, इसके अलावा हरियाणा और पंजाब में ख़ास तौर पर जो किसान, जो बड़े किसान नेता और किसान यूनियन के पेज थे उनको भी ब्लॉक किया गया है। और गांव सवेरा नाम का एक न्यूज़ पोर्टल है जिसको मनदीप चलाते हैं, वो ख़ास तौर पर उनका पूरा ध्यान जो है किसान आंदोलन और इस हरियाणा पंजाब में होने वाली किसानी से जुड़े सवालों पर लगातार उठाते रहें। कल रात पुलिस ने उनका Facebook पेज भी डिलीट कर दिया। और इसके अलावा जो पंजाब के बड़े किसान नेता हैं सुरजीत सिंह फूल, उनका Twitter अकाउंट जो कि अब एक्स हो गया है उसको भी ब्लॉक कर दिया गया है। और अभी इस सारी घटनाओं के बावजूद भी हम देख रहे हैं किसान बड़ी संख्या में सड़कों पर है, अलग अलग जगह पुलिस की कार्रवाई के खिलाफ में धरने बैठा है और उसकी मांग है उसको चंडीगढ़ जाने दिया जाए। लेकिन जब प्रशासन उस पर नहीं माना तो किसान संगठन ने कहा जहां पुलिस हमें रोकेगी हम वहीं बैठ जाएंगे और हर जिला हर गांव को हम चंडीगढ़ और दिल्ली बनाएंगे और वहीं से अपनी आंदोलन चलाएंगे। इसी तरह जीटी रोड पर भी अभी किसान बैठे हुए हैं, पंजाब में कई जगहों पर घेराव सड़कों पर ही किसान बैठे हैं। इसके अलावा पंजाब से तो रेलवे ट्रैक बंद करने की भी खबरें आई हैं जहाँ किसान रेलवे ट्रैकों पर भी बैठे हैं। इसके अलावा टोल नाकों पर और पंजाब के लोंगेवाल में पुलिस थाने का भी घेराव किसानों ने किया हुआ है। किसान किसी भी शर्त पर जो उनका बाढ़ से नुकसान हुआ उसका मुआवजा और उसके साथ साथ जो उनके किसान नेताओं को जो गिरफ्तार किया गया है उनकी रिहाई की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। इस इस मामले में और आगे जो भी अपडेट होगा न्यूज़ क्लिक आपके बीच में लेके आता रहेगा।